हलो डियर स्टुडेंस, वेलकम टे शोश्यो पॉइंट जैसा कि स्क्रीन पर आज आप लिखा वो देख रहे हैं टैलकुट पार्संस तो हमारा ये वीडियो टैलकुट पार्संस पे है ठीक है, आज हम पार्संस के बारे में जानेंगे इनकी बहुत सारी थेयोरीज आपको अपने सेलबस में पढ़नी है ठीक है, इनकी थेयोरीज पढ़ने से पहले आप इनके बारे में जान जाएं तो जादा बहतर होगा, ठीक है, थेयोरीज से आप अपना जुडाओ भी महसूस करेंगे ये एक स्वभाविक सी बात है कि जो भी समाज शास्त्री है, उन्होंने अपनी थेयोरीज दी है ठीक है, उन थेयोरीज को आप उनकी लाइफ से कनेक्ट कर सकते हो जैसी उनकी लाइफ रही है उसका प्रभाव उनके सिध्धान्तों पर साफ तौर पर आप देख सकते हूँ बहुत सारे सिध्धान्त आप जानोगे टैलकॉट पार्संस के तो इनके जो थियोरीज हैं उनको शुरू करने से पहले आप इनके बारे में जरूर जानिए ठीक है और उमीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे से इसके नोट्स भी प्रिपार करोगे ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं यह आपके टैलकॉट पार्संस है ठीक है यह स्ट्रक्चिरल फंक्शनलिस्ट के तोर पर जाने जाते हैं यानि कि संरचनात्मक प्रकार रिवादी और यह बहुत ही फेमस सुशॉलिजिस्ट थे अपने समय के यह USA से हैं ठीक है अमेरिकन सुशॉलिजिस्ट है यह और बीस्वी शताबदी में इनकी थेयोरीज का बहुत दबदबा था समयाज में उस समय कुछ समय शास्री ऐसे थे जिनोंने इन्हें संस्कृति वादी या संस्कृतिक निर्धारण वादी माना इन्हें संस्कृतिक निर्धारण वादी या संस्कृति वादी क्यों कहा गया यह जब आप इनकी थेयोरीज पढ़ोगे तब जानोगे लेकिन इससे पहले मैंने आपको ये बता दिया है तो इसलिए इससे आप ध्यान में रखोगे ठीक है फिर Max Black call him Maverick Sociologist Maverick को मुस्तफा हसान में हिंदी में विचित्र समाज शास्त्री मिला है मुझे Maverick Sociologist इनने किस ने कहा है तो Max Black ने कहा है ठीक है इसके अलावा Elvin Ward Goldner ने ने क्या कहा है Status Quoist Sociologist हिंदी में कहेंगे यथा स्थितिवादी समाज शास्तरी Elvin Ward Goldner ने इससे यथा स्थितिवादी समाज शास्तरी कहा है Status Quoist Sociologist जैसे कि आपने देखा कि ये क्या है Structural Functionalist है ठीक है ये आपको दिख रहा है Structural Functionalist है तो इसी के वज़े से इनने क्या कहा है Status Quoist Sociologist ठीक है प्रकार्यवादी है सनरशनात्मक प्रकार्यवादी इसलिए ने यथा स्थितिवादी समाज शास्तरी का है क्योंकि ये किसी Change को Accept नहीं करते है Society में मतलब Society का structure नहीं बदलेगा इनके कहने का मतलब आगे इनकी theories पढ़ोगे तो जानोगे इसको और deep से क्योंकि अभी ये सारी चीज़ें आप याद रखो अगर हम इनकी life के बारे में बात करें तो इनका जन Colorado USA में हुआ था ठीक है ठीक है United States of America तो यहाँ पर हुआ था American Sociologist है इसलिए अमेरिकी समाज शास्त्री और ये बच्पन से ही क्या बनना चाहते थे एक Biologist या Doctor बनना चाहते थे क्योंकि इनका बच्पन से Interest किसमे था Biology में था ठीक है Biology में ये इनकी रूची थी फिर नेक्स्ट पॉइंट इनके बारे में इनका सनातक कहां से हुआ सनातक से पूर्व का मिलता है कि सनातक से पूर्व की डिगरी जो है इन्होंने Armist College से ली थी 1924 में Armist College में इन्होंने पढ़ाई की और देखिए यहां पर इनको Biology में Interest था बट इन्होंने इनकी At Last जो Graduation हुआ कि सब्जेक में हुआ Economics में हुआ आपके साथ भी बहुत होता है कि 12 में किसी और सब्जेक में Interest था बट जाकर आपके जब Graduation की बारी आई तो कुछ और ही करने लगे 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 लंदन स्कूल ऑफ एकॉनमिक्स में गए अब आप यह भी देखोगे कि यह हर जगा जा रहे हैं अमेरिकन शुशॉलेजिस्ट हैं अलग अलग जगा जगा रहे हैं पढ़ाई करने के लिए ठीक हैं तो इसके बारे में अभी आप और आगे जानोगे चले सुनते जाएं तो फिर गए यह लंदन स्कूल ऑफ एकॉनमिक्स यहां से इन्होंने अपना पूरा ग्रैजुएशन कंप्लीट किया फिर इन्होंने पीएचटी कहां से किया पीएचटी इन्होंने जर्मनी से किया बर और सबसे प्रभावित हो रहे हैं ठीक है किस्से किस्से मिले वो मैं अभी आगे आपको बताऊंगे इसके अलावा इन्होंने अपनी लाइफ में और क्या महान काम किया कि he translated most of the writings of Max Weber from German to English ठीक है कहां कि है ये अमेरिका के English भाषा थी इनकी ठीक है पढ़ाई कहां से कर रहे हैं जर्मनी से ठीक है ब्लास्ट पीएचटी इन्होंने जर्मनी से कि तो Max Weber की जो writings थी वो समय जर्मन भाषा में थी ठीक है तो इन्होंने English word को जो English बोलने वाला जो इनका देश था उसको इन्होंने क्या किया Max Weber से इंट्रड्यूस करवाया क्योंकि इन्होंने उनकी कृतियों का अनुवाद किया किस भाषा में English भाषा में ठीक है जर्मन में थी English भाषा में बहुत अच्छी अच्छी राइटिंग्स थी Max Weber की जर्मन में नहीं ट्रांसलेटिड थी इसलिए जर्मनी के लोग इसे नहीं पड़ पार सॉरी English में ट्रांसलेटिड नहीं थी इसलिए जो अंग्रेश थे American ठी करवाने का काम किया एक तरीके से क्योंकि वो तो पहले पढ़ी नहीं पा रहे थे ना इंग्लिश में लिखा हुआ था सारी English में लिखा हुआ नहीं था सारा कुछ भी सब कुछ जर्मन भाषा में था अब जब यह जर्मन गये जर्मनी में गये वहां पर उन्होंने पढ़ा कि भाई हम इनको अब इनकी जितनी भी बुक्स हैं इसको हम क्या करेंगे इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे इसको अब सब ही लोग पढ़ेंगे ठीक है फिर इसके बाद इनका सेलेक्शन कहां पर हुआ फिर इन्होंने टीचिंग वर्क कहां किया हौवर्ड युनिवरस अब हम जानेंगे कि इतनी सारी जगा पर घूम घूम करके पढ़ाई कर रहे हैं और इनको कहां पर कौन-कौन मिला और क्या-क्या चीजें इन्होंने जानी प्रभावित हुए ठीक है उन सब के बारे में हम अभी आगे देखते हैं तो मैंने एक हैडिंग बनाई है इस इंफ्लूएंसर कौन-कौन है देखते हैं जब ये लंदन स्कूल आफ एकॉनिमिक्स में थे तब ये किस से मिले वहाँ पर मौरिस किन्सपर्ग से मिले मैलनौस्की से मिले इवांस प्रिचार्ड ठीक है इस तरीके के समाज शास्त्रियों से मिले वह उस टाइम सोशालिजी में क्या किया सबसे पहले सहभागी अवलोकन के दुआरा एक ट्राइब की स्टड़ी की उनके बीच में रहा उन्होंने मैल स्टड़ी की जो कि बहुत ही ज्यादा फेमस हुई ठीक है तो यह मैलनौस्की से मिले वहां पर इवांस प्रिचार्ड भी है ठीक है यह सब एंथ्रोपॉलेजिस्ट की कर्टागरी में ज्यादा आते हैं तो ठीक है इनकी जो वर्क करने का मैथड होता है वह उससे बहुत ज इस मेर्स शास्त्री होते हैं तो यह क्या करते हैं जद तर ट्राइब की स्टडी करते हैं और उनके जो भी है इसकी जो किसे बारे में जानते हैं। उसके कου likes बारे में जैसे अब ही बतायए उन्होंने प्रिचा सारी चीज़ों से यह जो इवांस पिचार्ड है और मैलनौस्की है तो इनसे इन्हों ने क्या क्या इससे प्रभावित हुए कि हाव कल्चर शेप हुमन बहेविर है ना इनसे इन्हों ने एक बात समझी कि कैसे संस्कृति की वज़ा से मानव का जो व्यवहार है वो प्रभावित होता है संस्कृति मानव के व्यवहार की तो प्रभावित करेगी करेगी जैसी आपकी संस्कृति है आपका व्यवहार उससे सीधे तorial पर प्रभावित होगा तो यहां पर इन्होंने इस बात को समझा इन से जब वो दूरिंग स्टडी ओफ लंदन स्कूल ओफ एकॉनिमिक्स ठीक है यहाँ पर वो फिलोसिफिकल राइटिंग्स ओफ इम्मैनुवल कांट से भी थे प्रभावित ठीक है जो दार्शनिक कृतियां थी कांट की इम्मैनुवल कांट ठीक है तो उससे भी बहुत ज् सकते हैं समाज शास्त्र में ठीक है तो यहाँ पर इन्होंने कांट से यह चीज़ समझी फिर जब यह यहाँ पर आपने देखा उपर की पिएचडी इन्होंने बरलिन जर्मनी से की तो उसके कुछ समय बाद यह क्या हुआ हुआ होवर्ड युनिवर्सिटी में इनका सेलक्शन हो गे हापर वो टीचिंग वर्ग करने लगे तो है न तो यहाँ पर आने से करीब 5 साल पहले इनका जो है जब यहां पर आए वो तो पात साल पहले कहा जाता है कि किसी डेथ हो गई थी मैक्स वेबर की डेथ हो चुकी थी और जो उनकी वाइफ थी मैक्स वेबर की वो regular seminars करती थी और वहाँ पर वो मैक्स वेबर की बारं में बात करती थी ठीक है उनको topic बना करके seminars करती थी और ये जो persons हैं ये regular उनके lectures join करते थे और regular उनको सुनते थे और वहां से क्या हुआ ये प्रभावित हुए मैक्स विबर से ठीक है हीडलबर्ग यूनिवरसिटी में हीडलबर्ग यूनिवरसिटी में 1925 यहाँ पर इनकी PhD चल रही थी ठीक है जस्ट कम्प्लीट हुई थी तो इस तरीके से ये मैक्स विबर से अफगत हुए इसके अलावा और किसे किसे है इनका जब ये पढ़ाने आ गए थे हॉवर्ड यूनिवरसिटी में तो यहाँ पर जोसफ शुम्पिटर थे जो की डेवलप्मेंट एकॉनिस्ट थे ठीक है इनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए इन्हों इनसे इन्होंने क्या सीखा कि कैसे रैश्नालिटी वजह है किसकी मॉडानिटी की है ना इन्होंने इनसे ये सीखा और ये सीखने की और ज़्यादा रिशर्श करने की इनके अंदर इच्छा जागरत हुई इनसे मिल करके जोसफ शुम्पिटर की कैसे how एक जो तार्किकता फैली थी उस समय समाज में कैसे तार्किकता आधुनिकता का आधार है ठीक है इसको जानन की इichhà इनमें जागरत हुई इसके अलावा एक रह गये पारठो ठीच है पारेटो पारेटो से इन्हें मिला EQ इक्वैली इक्वै्ले बिरियम का खोंसेप्त ठीक है इक्वैलि बिरियम मुन्स संतुलन ठीक है इसंतुलन का जो आब को कल मैंने बताया था क्लास में कि एक फंक्षणलिसम उन्हों ने क्या कहा कि सुसाइटी में क्या होता है इस सुसाइव ऐसमाज में क्या होता है कि एक फंक्षन हमेशा एक smashy function करती रहती एक structure के अंदर रह करके और उसका function कभी नहीं बिगड़ता है क्योंकि यहां पर कल्चर है यहां पर वैल्यूज हैं कुछ ऐसे रूल्स रेगलेशन नॉर्म्स ट्रेडिशन हैं जिनकी वजह से एक इनसान डरता है कुछ भी अलग करने से हैं ना हमेशा वो अपने दाइरे में रह करके ही काम करता है और इसी से क्या ब होगा संतुलन बना रहेगा एक्विली बिर्यम इस तरीके से नहीं परेटो से लिए ठीक है इसके बाद इसके बाद हम इनकी बहुत ही इंपॉर्ट राइटिंग्स के बारे में बात करेंगे ठीक है और उन राइटिंग्स के बारे में बात करने से पहले हम एक बार रिवाइस कर लेते कि हम लोगों ने किस-किस के बारे में बात की ठीक है हमने सबसे पहले बात की कि यह जो आपके टेलकुट पारसंस है यह इस्ट्रॉक्श जो हैं वो इन्हें cultural determinist कहते हैं या culturalist कहते हैं क्यों कहते हैं आप समझ गए ठीक है आगे अभी आपने सुनी बाते उससे समझ गया है कि इन्होंने क्योंकि structural functionalism दिया और structural functionalism में इन्होंने बात की कि हमेशा society एक structure के अंदर रह करके function करती रहती है यह मतलब structure means उसका एक निश्चित दाइरह होता है और उस दाइरे में रह करके ही काम करती है जैसे कि आपने equilibrium words सुना कि वहाँ पर उसका हमेशे संतुलन बना रहता है ठीक है और यह जो equilibrium है किसले बना रहता है क्योंकि society में culture है और culture के अंदर values, traditions, norms, परंपराएं, प्रताएं यह सारी चीज़े मूल, यह सारी चीज़े हैं तो यह सब culture के अंदर आती है और इस culture के वज़े से ही क्या है society हमेशे स्टेटिस को कह सकते हैं कि हमेशे एक equilibrium में रहती है एक संतुलन उसके अंदर बना रहता है तो देखा आपने कि कैसे इन्होंने culture को focus किया तो इसलिए इने cultural determinist भी sociologist बोलते हैं Max Black call him maverick sociologist है विचेतर समाज शास्त्री Max Black ने विचेतर समाज शास्त्री इने इसलिए बोला था actually क्योंकि इन्होंने time to time अपनी theories में changes करते रहे यह time to time है ना एक बर जो theory दे दी उस पर यह अड़े हुए नहीं रहे उन्होंने time के साथ उसमें change कर दिय कुछ ना कुछ उसमें reforms कर रहे हैं संशोधन किया कि ऐसे नहीं ऐसे ठीक है लोगों ने बहुत सारी आलो चनाएं की बहुत सारे critics मिलते हैं लेकिन साथी साथ बहुत जादा तारीफ भी मिलती है ठीक है और यह जो हैं बहुत ही जादा धनी संपन्न वर्ग में आते हैं टेल administration होगा महा का ठीक है administration जो होगा उसका support मिलेगा उसके एक तरीके से class में आएंगे हैं जो अब higher class होगा higher class में यह भी थे और administration भी है तो उसका support इंको मिलता था है और administration क्या करता है कि आप की जैसे कैसे society को चलाना है ठीक है और यह क्या कर रहे हैं एक तरीके से उसको support कर रहे है कि चेंज थो हो ही नहीं सकता है कि इसकी सिसाइटी और से मिटा अध्यू को निशान नहीं है ठीक है संघर्ष होगा ही नहीं कभी कोई विरोध की आवाज उठेगी यह नहीं तो एक तरीके से यह administration को support था तो इसलिए administration वाले भी बड़े खुश थे इनसे करीब 10 साल तक 10-20 साल तक इनका प्रभाव बराबर बना रहा समाज में American society में ठीक है एल्वन वाल्ड गोर्डनर ने इन्हें criticize करते हुए कहा है कि यह status quist sociologist है यह यथा स्थितिवादी समाज शास्त्री है जो change को accept करना ही नहीं चाहते ठीक है एल्वन गोर्डनर और इनका जन 1902 Colorado USA में हुआ और इंट्रेस्टे थे biology और philosophy में इनके घर का परिवारिक महौली कुछ ऐसा था ठीक है जिसके विज़े से इन्हें ऐसा इंट्रेस्ट इनके अंदर पैदा हुआ और डॉक्टर और बायोलिजिस्ट बनना चाहते थे बच्पन में ठीक है लेकिन कुछ नहीं बन पाए दोनों मे फिर उनका PhD जो हुआ वो University of Berlin में हुआ ठीक है ठीक है तो यह बर्लेन में आए और यहीं पर इनकी जो है यहां पर क्या था जर्मनी के कौन थे मैक्स वेबर तो मैक्स वेबर जो थे वो उनका प्रभाव बहुत जाद था उनके समय में बट जब यह आए वहाँ पर तब उससे मैंने कहा पात साल पहले लग बर पात साल पहले मैक्स वेबर की सेमिनार्स के थूरू उनको बरकरार रख रही थी और इन्होंने क्या किया उनके सेमिनार्स को रेगुलर एटेंड किया और उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और पार्संस ने अपना जो भी थियोड taşी है आप देखोगे तो आप जब मैक्स वेबर की थियोड़ी शीब होगे और पार्संस की थियोड़ी शीबादागे है कि इन्होंने क्या किया है अपनी पूरी थियोरी भर में इन्होंने Max Weber को criticize किया है जहां Max Weber चीजों को खतम करते हैं यह चीजों को अपने शुरू करते हैं उनी से आप एक तरीके से उनका combination देखोगे कि इनका Max Weber से बड़ा combination है ठीके इनकी theories का ठीके साथी साथ इन्होंने grand theory दी है social action की social system की ठीके तो यह सारी चीज़े आप आगे पढ़ोगे यह सारी चीज़े आपको मालूम होने चाहिए ठीके वही सारी चीज़े इवांस पिचर्ड के बारे में आपको बताया इवांस पिचर्ड मैलनॉसकी और यह सब क्या थे anthropologist थे मानव शास्त्री थे जो बहुत ही ज़ादा गहन अध्यन करते थे मानव समाज का बट यह sociology से अलग subject है बट काफी बहुत ज़ादा मैच करता है sociology से किसे ने से कहा है समाज शास्त्र और मानव शास्त्र को कि यह दोनो जुडवा बहने हैं किसने कहा है जरा मुझे कमेंट में बताना who said sociology and anthropology is twin sisters तो लंदन of school of economics में इन लोगों से मिले और यहां पर इनोंने देखा कि कैसे भाई culture की study इनोंने क्या क्या इवांस प्रिचार्ड मलनॉसकी यह सब इस पर वर्क कर रहे थे और देख रहे थे काम कर र जानने की कोशिश की इनके मन में रूची पैदा हुई कि कैसे culture human behavior को क्या करता है बनाता है ठीक है प्रभा शेप करता है ठीक है culture संस्कृती से मारव विभार का क्या होता है निर्माण होता है एक तरीके से क्या सकते है ठीक है फिर उसके बाद Emmanuel Kant से भी प्रभावित हुई है Emmanuel Kant से इन्होंने grand theory के बारे में सोचा कि हम grand theory दे grand theory मतलब क्या व्रहत सद्धान्त मतलब क्या कि ऐसा सद्धान्त जो जादा से जादा एरिया पर generalize हो सके है ना और हर एक बदलते हुए समय के साथ उस एक सद्धान्त की जो है क्या मींस उस एक सद्धान्त की importance बनी रहे ऐसा ना हो कि भाई traditional society हो गए अब तो वो पुराना समाज था वहां का वो सद्धान्त था अब आज हमारा आधुनिक सद्धान्त है तो वो सद्धान्त हो गया पुराना अब आज वो लागुन नहीं होता तो ऐसी बाते ना हो grand theory हो मतलब अगर जाद से जाद जाद जगा को cover करें वो जाद से जाद से जन्रलाइज हो सके जाद से जाद से जाद सामानी कृत हो सके तो ऐसी theory grand theory की influence नहीं कहां से मिला एम्यान्वेल कांट से मैक्स वर्बर अराउंड 1925 फीडलबर्ग उनिवरसिटी यह नाइटीन विफाइफ एराउंड इसले लिखा है कि वहां पर गये एराउंड 1925 में ठीक है हीडलबर्ग उनिवरसिटी पीच्टी के वजह से तो वहां पात साल पहले भी मैंने बताया कि मैक्स वर्बर की डट हुई और उनम पर इननों ने मैक्स वर्बर की विचारों को सुना और वहां से मन में मैक्स वर्बर के लिए बहुत ज़्यादा प्रभाभागी तो Image एक्वली बिरयम का कॉंसट्फ परेटोसे मिला जिसे हिंदी में कहते है कि क्या संतुलन की धार्ना इन्हें परेटो से मिली ज्यूष शुमपितर डैवलप्मेंट एकॉनिमिक्स थे यूसथ वाँ सवाधी अर्थशाष्तेरी थे जोसरफ शुमपिटर के जोसरफ शुमपिटर विचे से मतीक रिवतनी नियुक्ट से सिववेथिय। जब इन्हों का बेस कौन है रspecific, का दौनKY्च cuarto, का जो आधार है वो क्या है तारकिकता है तो ये कैसे होता है इसको और ज़्यादा जानने की रूचिक से उत्पनुई जो सर्फ शुम्पिटर से ईचिक डायट ओफ ओफ एटिंट नाइनक्जिक से वर्फ अबस जानने की तियाट हो गईंडिंट आजाय। ठीक है तो इस तरिके से इनके बारे में आपको पता होना चाहिए छिए इन की लैफ में क्या क्या चीज़ थे ठीक है क्योंकि इनकी theories काफी important है इनकी major writings है सबी Hindi medium और English medium दोनों ही वाले इसको as it is याद कर लो ठीक है बहुत important है सबसे important है जिसे मैं tick करूँगी ठीक है वो सबसे ज़्यादा important होगा I hope कि ज़्यादा छोटा नहीं हुआ होगा जो ज़्यादा exam में पूछा जाता है वो मैं आपको tick कर के बताती हूँ सबसे पहला है The structure of social action in 1937 very important ठीक है The structure of social system in 1937 next है The social system 1951 ठीक है The social system 1951 ठीक है The next है आपकी Towards a Journal Theory of Social Action with E. Shields E. Shields के साथ नहोंने लिखी ये वाली बुक Towards a Journal Theory of Action 1951 में फबलिश हुई The next book है Family Socialization and Interaction Process with Bales Bales के साथ नहोंने लिखी है 1953 में फिर Essays in Sociological Theory 1964 ये टिक किया मैंने ये तीन टिक किया मैंने तीन बुक इंपोर्टेंट अभी तक Essays in Sociological Theory 1964 Then next है Society's Evolutionary Comparative Perspectives 1966 में फबलिश हुई Politics and Social Structure 1969 The System of Modern Societies 1971 The System of Modern Societies 1971 में फबलिश हुई तो इस तरीके से इनकी इतनी सारे क्या हैं बुक्स हैं अब इनकी हम Action Theory कल से शूरू करेंगे ठीक है Next वीडियो में आपको इनकी Action Theory मिल जाएगी और Reading करते रहे हैं Notes बनाते रहे हैं Thank you बच्चो Take care और ओ करते बिपरीके COM